तो मैं एजाज लड़न फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं सुवागत करता हूं आपका अपना फेवरेट यूटुब चैनल ब्रिलियंट नॉलेज में तो वीडियो में आगे बने से पहले आपसे चोटा सा एक रिक्वेस्ट है चैनल में नए है तो चैनल के निजे सब् अधिकार मानवा धिकार अधिकार के महत्व पर लिखें एंसी आर्टी में जैसा है उसी तरह हम लिखें हैं वहां पर लिखा हुआ कि मानवा धिकार फिर बाद में यहां पर फिर अधिकार लिखा हुआ है तो उसी के महत्व को हमें लिखना है सिंपल सा आप क्या समझ रहे ह ये जो मानवा धिकार है इसी के महत्वों को हमें लिखना है तो उत्तर में जाने से पहले हम लोग थोड़ा सा मानवा धिकार के बारे में डिसकस कर लेते हैं कि ये मानवा धिकार होता क्या है देखिए मानवा धिकार दो सब्द से बना है पहला तो है मानव अद दूसरा पलस ह अधिकार यानि मानब का जो अधिकार है एक वेक्ति का एक मनुस्त का जो अधिकार है उसी को हम लोग मानवा अधिकार बोलेंगे जब कोई मनुस्त जन में लेता है तो उसको जीवित रहने के लिए उसको कुछ अधिकार चाहिए उसको जिवित रहने के लिए उसको जीने के लिए कुछ ना कुछ अधिकार जो काफी important है उसको चाहिए ही चाहिए उनहीं अधिकारों को एक मानव का एक वेक्ति का जो वही अधिकार है उसी को हम लोग मानवा धिकार बोलती है तो आईए इसको उत्तर में और भी detail से समझते हैं यहां उत्तर में देखिए क्या है मानव को कुछ अधिकार जन्म से ही प्राप्त होते हैं यानि जब कोई मानव जन्म लेते हैं तो जन्म से उसको कुछ अधिकार प्राप्त होता है यह अधिकार मानव को चाहिए ही चाहिए तभी वो जीवित रह सकता है और उन अधिकारों में क्या है आईए देख लेते हैं जैसे सवतंत्रता का अधिकार यानि मानव जब जीवित होगा तो उनमें से एक अधिकार उसका है सवतंत्रता का अधिकार यानि आदमी को जीने के लिए सवतंत्र होना जरूरी है यदि कोई वेक्ति किसी का गुलाम है किसी के अंडर में है तो वो सोतंतर नहीं है यानि उसे सोतंतर होना चाहिए आजाद होना चाहिए दूसरा है अभी वेक्ति के अधिकार अभी वेक्ति मतलब अपने बातों को दूसरे के सामने रखने का अधिकार उसको होना चाहिए यदि मन के बातों को दूसरे के सामने रखना ही क्या है अभी वेक्ती तो उसका अधिकार होना चाहिए नियाए पाने का अधिकार यदि किसी मनुस्य से किसी परकार का धोकेदारी हो तो उसे नियाए पाने का इंसाफ पाने का अधिकार है जिसे मानवा धिकार कहते हैं यानि मानप के जन्म होते ही उसे कुछ अधिकार होता है तब ही वो जिबित रह पाएगा इन ही अधिकारों को हम लोग मानवा धिकार कहेंगे और भी इसके विसेस्ता को डीटेल से नीचे समझते हैं यहाँ पे हमारे देश में रास्टी अस्तर पर एक उच्चितम सनस्था है यानि हमारे देश में रास्टी अस्तर पर रास्ट के अस्तर पर देश के अस्तर पर एक उच्चितम मतब सबसे बड़ा सनस्था है जो मानविय अधिकारों की रक्षा यानि मानव का जो अधिकार है उसको वो अधिकार मिले मानव को वो अधिकार मिले उसका क्या करता है रक्षा करता है उसका हिपाजत करता है उसका सुरक्षा करता है मानवी यह मतलब मानव का और अधिकार तो आप समझ रहे हैं तो मानवी अधिकार मतलब मानव का अधिकार और आगे है उनके मतलब मानव के अधिकारों से संबंदित हितों मतलब भलाई हो यानि मानव के अधिकारों से संबंदित जो हितों हो जो भलाई हो के लिए सूरक्षा परदान करती है यानि सिंपल सा है अधिकारों की रक्षा करती है अधिकारों की क्या करती है रक्षा करती है और उनके जो अधिकारों से संबंदि जो हित है उसकी क्या करता है सूरक्षा करता है वही रक्षा करता है यहाँ पे रक्षा का भी मतलब होता हिपाज़त करना सुरक्षा करना और सुरक्षा का भी मतलब होता हिपाज़त करना अब आगे ही स्तनस्था को रास्तिय मानवा दिकार आयोग कहते हैं यह वही आयोग है जो मानव के हितों का रक्षा करता है मानव का जो अधिकार है उसका क्या करता है रक्षा करता है और मानव का जो अधिकार से संबन दी जो हित है जो भलाई है उसका क्या करता है उसको सुरक्षा परदन करता है अब आगे देखिए मानवा धिकार आयोक का महत्व इस बात से बढ़ जाता है मानवा धिकार आयो का महत्व इस बात से बढ़ जाता है वो कौन सा बात है देखिए इस बात से बढ़ जाता है कि इसका अध्याक्ष मतलब मालिक मानवा धिकार का अध्याक्ष इसका मालिक भारत के उच्चतम नियायाले यानि भारत का जो उच्चतम नियायाले है सुप्रीम कोट है के पुर्ब मतलब पहले का मुख्य नियादिस होते हैं चीफ जस्टिस होते हैं यानि उच्चतम नियायाले का जो में जज होता है जो डिटायर कर चुके हैं जो पुर्ब का है वही जो है इस मानवादिकार आयोक क अधियक्ष होता है आगे देखिए इसी तरह देश के परतेक राज में एक राज मानवा धीकार आयोग है परतेक राज में क्या है राज मानवा धीकार आयोग का गठन किया गया है उसका निर्मान किया है गया है उसको बनाया गया है जो राज के नागरिकों के अधिकारों की रक्षा मतलब हिपाजत संबंधी बातों को देखती है असपस्ट बात है ये राज मानवादी का रायोग है तो ये राज के जो नागरिक है उनके अधिकारों का रक्षा करेगा हिपाजत करेगा उसी से संबंधी बातों को ये देखने का काम करेगा तो यहाँ पर वीडियो समाब तो होता है डिस्क्रिप्शन में और भी वीडियो स्केलिंग है वीडियो देखने के लिए आपका धन्वाद